हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Finance Wala में। तो दोस्तों nps के रिगार्डिंग काफ़ी सारे मेरे पास सवाल आ रहे थे कि सर हमें बताइए क्या nps में लोन फैसिलिटी है, nps पे हम लोन ले सकते हैं अपने अकाउंट में या क्या। दूसरा एक और अच्छा सा सवाल वो काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे थे कि सर जो हमारे EPF है, जो हमारा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड होता है, EPF है, क्या हम उसके पैसे nps में ट्रांसफ़र कर सकते हैं? तो दोस्तों इन दोनों सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। आपको करना क्या है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे, उनको ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि कोई भी अपडेट होती है तो हम सबसे पहले वहाँ पे डालते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबके जवाब आपको एक ही वीडियो में मिलेंगे, तो बिना आपका वक्त गवाए हुए चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो आपकी बात का जवाब है मैं दे दूं लोन फैसिलिटी को लेके। तो दोस्तों लोन में, ए, सॉरी, nps में लोन फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। आप nps पे लोन नहीं ले सकते, लोन फैसिलिटी अवेलेबल अभी तक nps में नहीं है। ये हो गया आपके पहले सवाल का जवाब। दूसरा क्या है दोस्तों, क्या हम EPF से nps में अपने पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल ही अपने EPF से जो पैसे हैं वो nps में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसमें एक और अच्छी चीज़ है, अच्छी बात है जो मैं आपको बताऊंगा, वो ये है कि दो हज़ार सोलह से, 2016 से एक चीज़ कर दी गई है कि अगर कोई EPF से अपने पैसे nps में ट्रांसफ़र करता है, वो जो पैसे होंगे वो टैक्स फ्री रहेंगे, उन पे टैक्स नहीं लगेगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है अगर कोई EPF से अपने पैसे nps में ट्रांसफ़र करना चाहता है। ये आपका डाउट क्लियर हो गया। nps में लोन फैसिलिटी बिल्कुल नहीं है। दो चीज़ें दोस्तों आपको आपकी इस वीडियो में क्लियर हो गई। आने वाले टाइम में हम और भी वीडियोस इंफॉर्मेटिव आपके लिए फाइनेंशियल कंडी फाइनेंशियल जो एस्पेक्ट्स हैं हमारे, कि हमें कैसी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, कौन सी कौन सी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आजकल चल रही हैं जहाँ पे आप अच्छा इंटरेस्ट कमा सकते हो, म्यूचुअल फंड्स हैं। धीरे धीरे हम काफ़ी सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाने वाले हैं इस चैनल पे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वीडियो को लाइक करके रखिए। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब के लिए बाय बाय, टेक केयर।